भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित प्रक्षेपण केंद्र से आज सुबह चार बजकर चार मिनट पर नेविगेशन सैटेलाइट I R N S S two का लॉन्च किया है। I R N S two स्वदेशी तकनीक से निर्मित नेविगेशन सैटेलाइट है। वजन इसका 142 किलो है। इस सैटेलाइट की लंबाई एक सौ अट्ठावन मीटर है, ऊंचाई 1.5 मीटर है और चौड़ाई 1.5 मीटर है। सैटेलाइट से समुद्री नेविगेशन के साथ ही मैप और सैन्य क्षेत्र की मदद मिलेगी। ये सैटेलाइट इसरो की नाविक प्रणाली का हिस्सा है। I R N S two N V S I S नौवन उपग्रह सैटेलाइट धरती से ध्रुवीय कक्षा में स्थापित होने वाली नौवन प्रणाली का आठवां उपग्रह है। इसके लॉन्चिंग से एक पखवाड़े पहले इसरो ने कम्युनिकेशन उपग्रह जी सैट सिक्स ए का उनतीस मार्च को प्रक्षेपण किया था, लेकिन इकतीस मार्च को इससे संपर्क टूट गया था। अब जब ये धरती से छत्तीस हज़ार किलोमीटर ऊपर जियो स्टेशनरी कक्षा में था। अंतरिक्ष एजेंसी की कर्नाटक के हासन स्थित मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी ने इस 2000 किलोग्राम वाले उपग्रह से 1 अप्रैल से संपर्क स्थापित करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अभी तक सफलता नहीं मिल पाई है। आठवां नौवन उपग्रह I R N S two N A V I S को 1425 किलोग्राम का है। I R N S एक एच उपग्रह की जगह पर छोड़ा गया है, जो 31 अगस्त 2017 को प्रक्षेपण के दौरान P L L P rocket से बाहर निकलने में असफल रहा था, क्योंकि लॉन्चिंग के 20 मिनट बाद उसका हीट शील्ड खराब हो गया था, जिससे ये रॉकेट से अलग होकर अपनी कक्षा में स्थापित नहीं हो पाया था।